यहार एक्सलेंसी, विशिष टाथिटिगान, मेडिया के सभी साथी, मेडम प्रेसिडेंट और उनके डेलिकेशन का भारत में स्वागत करते हुए मिज़े बहुत सुकत अनुभती हो रही है। एक्सलेंसी, भारत आपके लिए नया नहीं है। आप पहले भी कई बार भारत की यात्रा कर चुकी हैं। परंतु राश्पती की रूप में आपकी ये यात्रा ऐसे समय पर हो रही हैं जब हम भारत की स्वतंत्रता के सत्तर वर्ष पूरे होने का उत्सव मना रहे हैं। ये इंडो स्वीश्ट ट्रीटी और फ्रेंड्शिप और एक्स्टाबिश्मेंट के साथ दसक पूरे होने का भी समय है। हम उमीद करते हैं कि आपकी इस यात्रा से आपको उसी गर्मजोशी और आतित्य का अनगोव होगा जो हमें प्रेंटी सिक्ष्टीन में अपनी स्वीशल लेंड यात्रा के दोरान मिला था। मुझे ये देखकर हारदिक प्रसंदता होती है कि दोनों ही पक्षों की इच्छा सभी स्तरों पर गनिष्ट समन्द बनाय रखने की हैं। फ्रेंट्स, आज हमने द्वी पक्षियक, शेत्रिय और वैश्विक विश्वयों पर व्यापक और सार्थक चर्चा की हैं। इस यांत्रा से हमारे मजबूत द्वी पक्षिय सम्मन्द और आगे बड़े हैं। भोगोलिक प्रसार और निरस्त्री करण जैसे विशय भारत और स्विजलनेंड दोनों के लिए ही अत्यनत महत्वपून हैं। इस संदर में हम MTCR में भारत के सामिल होने के लिए स्विजलनेंड के समर्दन है तू स्विजलनेंड के बहुत बहुत आभारी हैं। हमने भारत और यूरोपियन फ्री ट्रेड एशोसेशन के बीच ट्रेड एंड एकनोमिक पार्टर्शिप अग्रिमेंट पर भी चर्चा की। इस अग्रिमेंट के प्रावधानों पर पहले ही बात्चित प्रारम हो चुकी है। यह बहुत ही स्वागत योग्य कदम है। दोनों ही पक्षों ने इस अग्रिमेंट को पूरा करने के लिए प्रतिवधता व्यक्त की है। अज दुनिया के सामने फाइनसिल ट्रांजेक्शन में ट्रांस्परंसी चिंता का गहन विशा है। चाहे ब्लेक मनी हो, डर्टी मनी हो, हवाला हो या हत्यारों और ड्रक्स के सम्मंदित मनी हो। इस वाइश्वीक अभिसाप से निपटने के लिए स्विजलनेंट के साथ हमारा सहीयोग जारी है। पिछले साल हमने टैक्स से जुड़ी जानकारी के आटोमेटिक एक्षेंज के लिए एक संयुक्त गोशना प्रत्र पर हस्ताक्षर किये थे। इसके अंतरगत स्विजलनेंट में आंतरिक प्रक्रिया पुरी होने पर इन्फर्मेशन हमारे साथ आटोमेटिक बेसिस पर सांजी की जाएगी। फॉरेंड डारेक्ट इन्वेश्टमेंट हमारे आर्थिक समंधों का एक महत्पपुन आधार है और भारत स्विज निवेशकों का विशेश रुप से स्वागत करता है। कि इस संदर्व में हम एक नई द्वीपक्षिय निवेश संदी पर बागतित जारी रखने की आवश्यक्ता पर सहमत हुए है। भारत की भृद्धी और विकास में सहभवागी बनने के लिए स्विजरलेंड की कंपनियों के पास अनेक आउसर है। आज दोनों देशों के बिजनेस लीडर्स के साथ हमारी बागतित के दोरां हमने ये महसूस किया कि उनमें परस्पर लाप के लिए बिजनेस टू बिजनेस कोलोबरेशन को लगातार बढ़ाता रहने की पूरजोर पूरजोर इच्छा उसमें दिखाई दी। भारतिय पारमपारिक आउशदियां विशेशकर आयूर्वेद, हेल्थ और वैलनेस को बढ़ावा देने में बड़ी भूमिका निभा सकती हैं। मुझे खुशी है कि स्विजलनेंड ने आयूर्वेद को माननेता दी हैं तता इस महत्पमुन ख्षेत्र में और अधिक सहियों के लिए उत्सुख है। वोकेशनल एजूकेशन और स्किल के ख्षेत्र में स्विजलनेंड भारत से लाब उठाने के लिए स्किल्सोनिक्स का जोइंट इनिसिटिव लिया गया था जिसके अंतरगत पांच हजार से अधिक भारतिय नवजवान लाब उठा चुके हैं। इस मोडल का विस्तार करने की दिशा में हम और भी सहीयोग करने के लिए इच्छू है। साथियों, क्लाइमिट चेंज एक बड़ी चुनोती हैं, जिसका सामना सभी देश कर रहे हैं। Common but differentiated responsibilities के सिधान को ध्यान में रखते हुए हम पैरी समझोते को लागू करने की जरूत पर और इसके कारियानवयन के तौर तरीके विक्सित करने के लिए साथ मिलकर काम करने के लिए भी सहमत हुए है। भारत को अपनी बढ़ती हुई clean energy की जरूरतों को पूरा करने के लिए nuclear supply group की सदस्ता से मदद मिलेगी। इस संदर में energy की सदस्ता के लिए Switzerland land के दिरंतर समर्थन के लिए हम आपको धनवाद देते हैं। इंटरनेशनल सोलार एलाइंस जैसी पहले जैसी पहल और 2022 तक 175 गीगावाट रिन्यूबल एनरजी के लिए को हासिल करने के हमारे प्रहास clean energy और green future के प्रती भारत की प्रतिवध्यता को दर्साते हैं। एक्सलेंसी मुझे विश्वास है कि आपकी ये यात्रा हमारे समंधों को नई उंचाईों पर ले जाने में सहायक सिद्ध होगी। अत्यंत सार्थक चर्चा के लिए मैं मेडम प्रसिडेंट को धन्यवाद देता हूं और आने वाले महिनों में आपके साथ मिलकर काम करने के लिए बहुत ही उत्सुख हूं। मैं एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागित करता हूं और भारत में आपके सार्थक प्रवास की शुब कामना करता हूं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.